नमस्कार। हम पर्वतों के निर्माण से संबंधित अलग अलग सिद्धांतों का अध्ययन कर रहे थे, जिसमें पिछली वीडियो में हमने कोबर के भूसन्नति सिद्धांत का अध्ययन किया, यानी कि कोबर ने किस प्रकार भूसन्नति सिद्धांत के आधार पर बताया कि पर्वतों का निर्माण हुआ है, उसके बारे में हमने बताया। आज की वीडियो में हम होम्स द्वारा दिया गया संवहन तरंग सिद्धांत, conventions currents theory of Holmes, तो इसका अध्ययन करेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें होम्स के संवहन तरंग सिद्धांत की, तो आर्थर होम्स ने अपने संवहन तरंग सिद्धांत का प्रतिपादन 1928-29 में भूपटल की आकृतियों की उत्पत्ति की समस्या के निराकरण के लिए किया। यानी कि 1928-29 में उन्होंने अपना सिद्धांत दिया और जो भूपटल पर आकृतियां बनी हुई हैं तो इनकी उत्पत्ति कैसे हुई, इसकी समस्या के निराकरण के लिए उन्होंने अपने सिद्धांत का प्रतिपादन किया। पृथ्वी की आंतरिक संरचना को अगर देखें तो उन्होंने दो भागों में बांटा, या फिर आप ऐसे कह सकते हो कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना में दो मंडलों में विभक्त किया। ऊपरी मंडल जिसको कि क्रस्ट कहा और निचला मंडल जिसे अधस्तर कहा। क्रस्ट जिसकी रचना क्या है, क्रस्ट की रचना सियाल से और अधस्तर की रचना सीमा से हुई है। सियाल क्या है? सियाल महासागरों के नीचे नहीं पाई जाती। इस चीज़ को ध्यान में रखना कि जो सियाल परत है वह महासागरों के नीचे नहीं मिलेगी। संवहनीय तरंग की उत्पत्ति चट्टानों में स्थित रेडियो सक्रिय पदार्थों पर आधारित होती है। यद्यपि अगर देखें तो पृथ्वी की ऊपरी भाग में रेडियो सक्रिय पदार्थ अधिक पाए जाते हैं, परंतु तापमान अधिक नहीं हो पाता है, क्योंकि जो ऊपरी सतह से परिचालन तथा विकिरणन द्वारा ऊष्मा का लगातार क्या है, क्षय होता रहता है। और इसके विपरीत अगर अधस्तर की बात करें तो अधस्तर में रेडियो सक्रिय पदार्थ कम होते हैं, परंतु उसमें उत्पन्न होने वाले ताप का संचय होता रहता है, जिस कारण क्या है, तापमान अधिक हो जाता है और इसके कारण क्या है, संवहनीय तरंगें ऊपर उठकर ऊपर की ओर चलने लगती हैं। अगर इसी में हम देखें <coughs> जो भूपटल है तो इसमें क्या है, आरोही और अवरोही दो तरह की तरंगें उत्पन्न होती हैं। इस चीज़ को ध्यान में रखना, एक तरंग है आरोही और एक होगी अवरोही। अगर सबसे पहले हम बात करें कि पृथ्वी की पपड़ी के नीचे पहुंचने पर दो स्थितियां होती हैं, जिसमें नंबर फर्स्ट पे अगर हम देखते हैं तो जिस स्थान पर दो संवहन तरंगें अलग होकर एक दूसरे की विपरीत दिशा में प्रवाहित होती हैं, वहां पर फैलाव यानी कि अपसरण होने से तनाव की स्थिति पैदा हो जाती है। आप कंडीशन समझ रहे हो कि क्या है कि जिसमें जिसमें दो संवहन तरंगे एक दूसरे से विपरीत दिशा में जाएंगी, यानी कि एक दूसरे से अपोजिट दिशा में जाएंगी। इस स्थिति की बात हो रही है, यानी कि महाद्वीप के नीचे की बात हो रही है। आप देख रहे हो कि तरंगे ऊपर उठ रही हैं और ऊपर उठने के बाद एक दूसरे की विपरीत स्थिति में जा रही हैं, तो यानी कि एक दूसरे की अपोजिट दिशा में जा रही हैं। तो उस समय क्या होता है, अपसरण की स्थिति होती है और इस कारण क्या है, स्थल भाग जो है वो दो मंडलों में विभक्त होकर विपरीत दिशा में हट जाता है तथा बीच वाले खुले भाग में सागर का निर्माण हो जाता है, जिसे कि महाद्वीप में प्रवाह होता है। और वहीं अगर हम सेकंड कंडीशन की बात करते हैं, जो सेकंड कंडीशन आप इसमें देख रहे हो, तो इसमें क्या होता है कि जिस स्थान पर दो केंद्रों से ऊपर उठने वाली संवहनीय तरंगें पृथ्वी की पपड़ी के नीचे पहुंचकर मुड़कर क्षैतिज दिशा में प्रवाहित होकर एक दूसरे से मिलती हैं, यानी कि क्या होता है, उसका अभिसरण होता है। तो पहली कंडीशन में तो क्या था कि उसका अपसरण हो रहा था, यानी कि एक दूसरे से दूर जा रही थी। दूसरी कंडीशन में क्या हो रहा है कि एक दूसरे का अभिसरण हो रहा है। तो जब ये कंडीशन में अभिसरण होगा तो अभिसरण के कारण दबाव की शक्ति उत्पन्न होती है, जिसके कारण क्या होगा कि धरातल में अवतलन होने से भूसन्नति का निर्माण होता है। तो इस चीज़ से ध्यान रखना कि अगर तो अपसरण हो तो अपसरण की स्थिति में स्थल भाग क्या है, दो भागों में बट जाएगा, यानी कि दो हिस्सों में बट जाएगा। और अभिसरण हो तो अभिसरण में क्या होता है कि भूसन्नति का निर्माण होता है। इस प्रकार अगर हम देखें संवहनीय तरंगों को दो वर्गों में रखा जा सकता है। दो वर्ग कौन कौन से हो गए, यानी कि एक क्या मानेंगे अपने उठते स्तंभ की तरंगे, यानी कि जो ऊपर की ओर उठ रही हैं, और एक कौन सी आ जाएंगी, गिरते स्तंभ की तरंगे जो नीचे की ओर गिर रही हैं। तो इसमें आप लोगों को कंडीशन विद मैप दिखा रहे हैं, जिसमें क्या है कि भूपटल के नीचे आरोही और अवरोही संवहन तरंगों का प्रदर्शन किया गया है। जिसमें पहले मैप में क्या है, अगर आप इसको ध्यान में देखोगे तो इसमें क्या है, स्थल का खुलना तथा सागर का निर्माण हो रहा है। वहीं दूसरे की बात करें तो उसमें स्थल भाग का बंद होना और पर्वत का निर्माण हो रहा है। इस चीज़ को आप ध्यान में रखना कि जब क्या है अपसरण होता है तो सागर का निर्माण और अभिसरण होता है तो पर्वत का निर्माण हो रहा है। और वहीं अगर हम इससे आगे इसमें देखें तो महाद्वीप तथा महासागरों के दोनों के नीचे संवहन तरंगें उत्पन्न होती हैं, परंतु जो महाद्वीप है, महाद्वीप के नीचे उठने वाली संवहन तरंगें क्या है, अधिक वेगवती होती हैं। क्यों? क्योंकि महाद्वीपीय चट्टान में रेडियो सक्रिय पदार्थ अधिक मिलते हैं, पहले भी आपको इसके बारे में बताया है। और वहीं अगर हम देखें संवहन तरंगों की उत्पत्ति जो है ये क्या है, इसका जो उत्पत्ति देखें तो ये कई केंद्रों में होती है तथा ये उत्पत्ति केंद्र बदलते भी रहते हैं। महाद्वीप और महासागरों के नीचे से उठने वाली अवरोही तरंगे, आरोही तरंगे, जो आरोही संवहन तरंगे हैं, जब जलमग्न तट के नीचे मुड़ती हैं तो संपीड़न के कारण इस भाग का क्या होगा, अवतलन होगा और इससे क्या होगा, भूसन्नति का निर्माण होगा। और इस तरह से भूसन्नति की स्थिति क्या है, गिरते स्तंभ के के ऊपर या फिर अवरोही तरंग जिसको बोल देंगे, इसके ऊपर होती है। अवरोही तरंग क्या होती है कि जिसमें महाद्वीप और महासागर दोनों की तली के नीचे कुछ भाग में उच्च तापमान के कारण पिघलकर वहां पे भूसन्नति का जमाव करने लगती हैं। और वहीं अगर इसमें देखें तो महाद्वीपीय परत पतली होने लगती है और लगातार संपीड़न तथा तलछट के निक्षेप के कारण भूसन्नति में निरंतर दसाव होता रहता है। संवहनीय तरंगों की क्रिया जो देखें तो यह क्या है, एक चक्रीय होती है। और इसी के दौरान देखें तो भूसन्नति का निर्माण, पर्वतों की उत्पत्ति और उसका उत्थान होता है।
इसके बाद अगर हम देखें तो इसमें क्या है कि कई अवस्थाओं में इसको बांटा जाता है, जैसे कि इसमें प्रथम अवस्था, द्वितीय अवस्था और तृतीय अवस्था के बारे में बताया गया है। भूपटल के नीचे अगर स्वयनीय तरंगों की अवस्थाओं में देखें तो सबसे पहली अवस्था की बात करें, जैसी जो आपको डायग्राम में दिख रही है, तो इस अवस्था का समय क्या होता है, सबसे लंबा होता है, जिसके अंतर्गत दो केंद्रों से आने वाली स्वयनीय तरंगें मिलकर जलमग्न तटों के नीचे भूसन्नति का निर्माण करती हैं। तो आप लोग इसमें देख सकते हो कि इसमें दो केंद्रों से आ रही हैं, यानी कि एक तो इधर से और एक क्या है ये वाली कंडीशन में, तो दो केंद्रों से क्या है यहाँ पे स्वयनीय तरंगें मिल रही हैं। और इस अवस्था में अगर हम बात करें तो इसमें तरंग क्या होती है, वेगवती होती है। भूसन्नति में तलछटीय जमाव होता रहता है। भूसन्नति की तली भी निरंतर धंसती रहती है। इस चीज़ को आप कोबर के सिद्धांत से ही समझ सकते हो कि जैसे क्या है कि जब भूसन्नति के नीचे क्या था कि तलछट का जमाव हो रहा था तो वो और ज़्यादा क्या है नीचे की ओर धंसने लगती है। और इस तरह अगर पदार्थों का देखें तो जब नीचे की ओर अधिक गहराई तक जाते हैं तो उनका अवतलन होने लगता है। अवतलन का मतलब समझ रहे हो कि नीचे की ओर जाना और ज़्यादा। और ऊपर में क्या है, दबाव तथा पृथ्वी के आंतरिक ताप के कारण पदार्थ गर्म होने लगता है, जिससे उसका घनत्व बढ़ता है और पुनः उसमें क्या होगा, धसाव होने लगता है। धसाव का मतलब क्या है कि वो चीज़ नीचे की ओर धंसने लग जाती है। और इस तरह कुछ ताप रूपांतरण के समय खर्च हो जाता है, जिससे कि क्या है, ताप का अधिक संचय नहीं हो पाता है। तो इसमें आप लोग डायग्राम से समझ सकते हो कि इसमें क्या है कि दो धाराएं संवहनीय तरंगें जो हैं वो बताई गई हैं, जिसमें क्या है कि भूसन्नति का निर्माण कैसे हो रहा है उसके बारे में बताया गया है कि आप लोग देख सकते हो कि जैसे यहाँ पर क्या है कि धीरे धीरे अगर इसमें तलछट का जमाव होने लगेगा, जैसे ये नीचे करंट उठ रही हैं तो भूसन्नति का निर्माण हो रहा है, तो उसमें तलछट का जमाव होगा तो भूसन्नति में और अधिक धसाव होगा। तो इसके बारे में क्या है इसमें बताया गया है। वहीं अगर हम सेकंड अवस्था की बात करें, द्वितीय अवस्था, जिसमें क्या है कि वलन की अवस्था जिसको कहते हैं, इसमें क्या है स्वयनीय तरंगों की गति अत्यधिक तेज हो जाती है, परंतु अगर यह देखें तो यह अवस्था कम समय तक रहती है। अभी मैंने आपको बताया था ना कि जो प्रथम अवस्था है वो अधिक लंबी होती है, सबसे लंबी वही होती है, और ये वाली अवस्था क्या है, ये कम समय तक रहती है। इस अवस्था में तरंगों के सर्वाधिक वेगवती होने के आ, का एकमात्र कारण अगर देखें तो गिरते स्तंभ में शीतल पदार्थों का अवतलन और उठते स्तंभ में तप्त पदार्थों का प्रवाहित होना। इस चीज़ को ध्यान में रखना कि अगर तो गिरते स्तंभ की बात हो रही है तो गिरते स्तंभ में तो क्या होगा कि जो गिरते हुए स्तंभ है उसमें शीतल पदार्थों का अवतलन हो रहा है, और अगर उठते स्तंभ की बात हो रही है तो यानी कि ऊपर उठते हुए की, तो उसमें क्या होगा, तप्त पदार्थों का यानी कि गर्म पदार्थों का प्रवाह होगा। और वहीं अगर महाद्वीप और महासागरों की ओर से आने वाली तरंगें देखें तो तेज गति से मिलकर नीचे मुड़ती हैं, जिसके कारण अगर भूसन्नति का मलबा देखें तो यह क्षैतिज संपीड़न इसमें होता है, यानी कि लेटरल कंप्रेशन होता है, जिससे कि अगर हम देखें तो इसके आधार पर क्या होगा, भूसन्नति का मलबा वलित हो जाता है, जिससे कि पर्वत का निर्माण होना शुरू हो जाता है। आप लोग देख सकते हो इसमें भी डायग्राम में कि जैसे क्या है, उन गिरते स्तंभ की और उठते स्तंभ की जो तरंगे हैं जब ये आपस में चलती हैं तो यहाँ पर क्या है, इसमें गर्म पदार्थ और ठंडे पदार्थों की जो अवस्था में परिवर्तन आता है, जिसके कारण वलन की क्रिया हो रही है, भूसन्नति का मलबा वलित हो रहा है और वलित होने से क्या है, यहाँ पर आप ये कंडीशन देख सकते हो कि इसके ऊपर क्या हो रहा है, पर्वत का निर्माण हो रहा है। वहीं अगर हम तीसरी अवस्था की इसमें बात करें, तृतीय अवस्था में, तो जिसको क्या कहते हैं, इसमें वलित पर्वत का निर्माण हो जाता है। इसमें क्या है कि इसको आप अंतिम अवस्था भी कह सकते हो, क्योंकि अंतिम अवस्था में स्वयंीय तरंगों का अगर क्रम देखें तो यह क्या होता है, बहुत ही क्षीण होने लगता है। प्रमुख कारण इसका देखें तो इसमें गिरते स्तंभ में तप्त गर्म पदार्थ जो होते हैं उसका अंत हो जाता है, और वहीं उठते स्तंभ में देखें तो जो ठंडे पदार्थ होते हैं यानी कि शीतल पदार्थों का उठना, उठ, उठना होता है इसमें। और वहीं अगर देखें तो धीरे धीरे समस्त उठता स्तंभ शीतल हो जाता है, यानी कि जो ऊपर उठ रहा है वह ठंडा हो जाएगा, जिसके कारण स्वयंीय तरंगों का क्या हो जाता है, समापन हो जाता है। या आप ऐसे कह सकते हो कि इस अवस्था में आके जो स्वयंीय तरंगें चल रही थी, धीरे धीरे जैसे ये चल रही हैं धीरे धीरे क्या हो जाएंगी, इनका समापन हो जाएगा, यानी कि ये खत्म हो जाएंगी और उनकी समस्त प्रक्रिया समाप्त हो जाती है, जिसके कई परिणाम निकलते हैं। परिणाम में आप लोग देखो कि इसमें क्या-क्या चीज़ें होंगी कि निक्षेपण के समाप्त हो जाने से गिरते स्तंभ में ऊपर दबाव क्या होता है, कम हो जाएगा, क्योंकि अगर मान लो नीचे जो इसका निक्षेपण था वो समाप्त हो गया तो उसके ऊपर भार जो पड़ रहा है, दबाव है, वो अपने आप ही कम हो जाएगा, जिसके कारण क्या है, गिरते स्तंभ के पदार्थ धीरे धीरे ऊपर उठने लगते हैं तथा पर्वतों के में उत्थान प्रारंभ हो जाता है। वहीं अगर हम दबाव में देखें सेकंड नंबर में, तो दबाव के कम हो जाने के कारण जो भारी पदार्थ है जो नीचे दब गए थे वो ऊपर उठने लगेंगे। क्यों? क्योंकि आप लोग देखते हो कि जिसके ऊपर से एकदम क्या है कि जैसे मान लो कोई चीज़ नीचे दबी हुई, अगर उसके ऊपर से ये वेट हट जाए जिसके कारण वो दबी हुई थी, तो जो नीचे वाला पदार्थ है वो ऊपर उठने की कोशिश करता है, तो ऊपर उठने लगता है, जिससे क्या है, पर्वतों का पुनः उत्थान होने लगता है। और वहीं अगर हम देखें जो होम्स ने अपना संवहन तरंग सिद्धांत दिया है, इसकी आगे चलकर क्या होती है, आलोचना भी होती है। आलोचना की बात करें तो सबसे पहले हम जे ए स्टीयर्स ने इस सिद्धांत की आलोचना करते हुए बताया कि हालांकि यह सिद्धांत बहुत दिलचस्प है, यानी कि बहुत अच्छा है, परंतु इसमें कई ऐसे कारक हैं जिसके बारे में जानकारी कम प्राप्त होती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे उन्होंने कहा कि उठते तथा गिरते स्तंभ की धारणा क्या है, एक संदेह वाली लगती है, यानी कि ऐसा कभी हो नहीं सकता कि ऐसे कोई तरंगे होंगी कि जिसके कारण उनमें उठाव हो रहा है, या फिर अभी ऐसे इन्होंने कहा ना कि कुछ तरंगे ऐसे हैं जो ऊपर उठ रही हैं और कुछ तरंगे ऐसे हैं जो नीचे गिर रही हैं। तो जे एस स्टीयर्स ने कहा कि यह धारणा एकमात्र संदेह वाली लगती है।
और वहीं अगर फिर देखें तो इसके, इनकी जो आलोचना हुई है तो उसमें बताया कि क्रस्ट के नीचे संवहन तरंगों का क्षैतिज प्रभाव भी होता है, यह भी एक उनको काल्पनिक सी लगी बातें। और अगर देखें तो इसके बाद उन्होंने कहा कि संवहन तरंग पृथ्वी के अंदर ताप प्रवणता तथा रेडियो सक्रिय पदार्थों पर आधारित होता है। तो इसके बारे में भी देखें तो उन्होंने कहा कि बहुत कम जानकारी है स्टीयर्स महोदय ने। और इसके बाद अगर और देखें तो इसमें रूपांतरण द्वारा जो भारी पदार्थों का नीचे की ओर धसाव, उन्होंने बताया कि क्या है, जब रूपांतरण होगा तो जो भारी पदार्थ है उसका नीचे की ओर धसाव होगा, तो ये भी उनको एक क्या है काल मतलब भ्रामक सा ही प्रतीत होता है। तो इस प्रकार क्या है, आप लोगों ने जैसे देखा कि इसमें क्या है कि पर्वतों के निर्माण के बारे में इन्होंने बताया होम्स ने, हालांकि बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने बताया, बहुत अच्छा इनका सिद्धांत भी रहा है और जो काफ़ी सत्यता को भी प्रमाणित किया है, लेकिन फिर भी आलोचना तो होती है, ठीक है ना, कि पहली अवस्था में इन्होंने बताया कि भूसन्नति का निर्माण कैसे हो रहा है, फिर भूसन्नति के आधार में उसमें क्या है, वलन पड़ने से पर्वतों का निर्माण शुरू हो जाता है और फिर क्या है उसमें वलित पर्वत बनते हैं। तो इस प्रकार क्या है कि इन्होंने अपने सिद्धांत में तीन अवस्थाओं के आधार पर पर्वतों के निर्माण के बारे में बताया था। I hope कि आपको इन जो होम्स का संवहन तरंग सिद्धांत है, convention currents theory of Holmes, तो इसके बारे में समझ आ गया होगा। आप इनको अच्छे से डायग्राम बना के नोट कर लेना जैसे आपको डायग्राम में बताया गया है। Thank you.